Welcome to Study Channel, मेरा नाम है Mohammad Qaiser. UP समेत तमाम राज्यों के छात्रों के लिए बहुत अच्छी खबर निकल कर आई है। बिहार में एक लाख सत्तर हज़ार पदों पर शिक्षक भर्ती के लिए आवेदन की प्रक्रिया चल रही है और इसमें सबको मौका मिल गया है। तो यूपी में जहां पाँच साल से कोई शिक्षक भर्ती आई नहीं थी, बिहार में भर्ती आई भी तो अदर स्टेट को अभी तक रोक दिया गया था, जिससे छात्रों में खासा नाराज़गी थी। लेकिन अब खबर आप देख सकते हैं कि अस्थायी निवास की ज़रूरत अब नहीं है और दूसरे राज्यों के छात्रों को भी अब बिहार में आवेदन करने का मौका मिल चुका है। बिहार शिक्षा विभाग पटना की तरफ से ऑफिशियल नोटिस जारी करके ये ऐलान कर दिया गया है। जब बीपीएससी ने इसका विज्ञापन जारी किया था तभी मैंने कहा था कि अदर स्टेट को रोका नहीं जा सकता है। आर्टिकल सोलह दो का ये सीधे सीधे उल्लंघन था। पटना हाईकोर्ट में याचिका भी पड़ गई थी और सरकार पर जब प्रेशर पड़ा तो उन्होंने एक बड़ा यहाँ पर फैसला ले लिया है। तो नीतीश कैबिनेट का बड़ा फैसला आ चुका है। शिक्षक नियुक्ति की नियमावली में बड़ा बदलाव हुआ है। एक लाख सत्तर हज़ार पदों पर आवेदन अब बारह जुलाई तक आप भी कर सकते हैं, चाहे आप किसी भी राज्य के रहने वाले हों। बात करें यहाँ पर अलग-अलग पदों के संख्या की, तो प्राथमिक में यहाँ पर लगभग अस्सी हज़ार पद हैं, माध्यमिक TGT के तैंतीस हज़ार और वहीं उच्च माध्यमिक शिक्षक के लगभग सत्तावन हज़ार छः सौ पदों पर भर्ती हो रही है। तो कुल एक लाख सत्तर हज़ार चार सौ इकसठ यहाँ पर पद हैं। बारह जुलाई तक आवेदन चलेगा, तो जल्द से जल्द आप आवेदन कर लीजिए। योग्यता की बात करें तो प्राइमरी के लिए इंटरमीडिएट यदि आप पास हैं और आपने किया हुआ है डीएलएड तो आप एलिजिबल हैं। जिन्होंने ग्रेजुएशन के बाद किया है वो भी एलिजिबल हैं। बीएड भी प्राइमरी में एलिजिबल है। आप यदि सीटेट पास हैं तो आप आवेदन कर सकते हैं, या फिर बिहार के जो स्टूडेंट हैं बीटेट पास हैं वो भी एलिजिबल रहेंगे। सीटेट अपीयरिंग को भी मौका मिला है, जो अगला सीटेट होना है बीस अगस्त को। बात करते हैं माध्यमिक की TGT भर्ती की एलिजिबिलिटी की, तो यहाँ पर चाहिए होगा ग्रेजुएशन। ग्रेजुएशन बिल्कुल कंपलसरी होता है माध्यमिक की भर्ती में, और एस टेट की आवश्यकता यहाँ पर होगी। और उच्च माध्यमिक पीजीटी की बात करें तो स्नातकोत्तर, एस टेट और बीएड, माध्यमिक में भी बीएड लगता है। तो आप लोग अपने EXAM की तैयारी शुरू कर दीजिए। इस बार जो भर्ती हो रही है सातवें चरण की, इसमें आपको बिहार राज्य कर्मचारी का भी दर्जा देखने को मिलेगा। बाकी दोस्तों आपके कोई भी सवाल हो, डाउट हो तो जल्दी से कमेंट सेक्शन में लिख दीजिए, आपके सभी सवालों का जवाब बहुत ही जल्द दिया जाएगा। वीडियो पसंद आया तो लाइक और शेयर कर दें। चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा लीजिए ताकि आपको इसी प्रकार की सभी लेटेस्ट और ऑथेंटिक इन्फॉर्मेशन मिलती रहे। Thanks for watching.